Hello everyone and welcome to the class. आज हम पढ़ने वाले हैं एक्स पार्टे डिक्री के बारे में, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। एक्स पार्टे डिक्री हमारे मेंस के लिए भी और हमारे प्री के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट होती है। आप कोई भी एग्ज़ाम दे रहे हो, एलएलबी का एग्ज़ाम दे रहे हो ना, वहाँ पर भी आपके लिए ये बहुत इंपॉर्टेंट होती है। तो एक्स पार्टे का क्या मतलब होता है? इसका मतलब होता है in the absence of the party. कौन सी पार्टी की? डिफेंडेंट की। क्योंकि हमें अच्छे से पता है ऑर्डर नाइन कहता है कि भाई आपको समन दे दिए गए, अब आप कोर्ट में आ जाओ। अब आप कोर्ट में नहीं आते हो, अपेयरेंस नहीं होती है, तो उस केस में क्या होगा? उस केस में हमने बिल्कुल डिटेल में हर चीज़ें पढ़ ली थी लास्ट क्लास जो हमने डिस्कस की थी, और मैंने आपको कहा था कि एक्स पार्टे डिक्री के बारे में हम डिटेल में नेक्स्ट क्लास में पढ़ेंगे। तो बस अपना वही प्रॉमिस निभाते हुए हम एक्स पार्टे डिक्री को आज पढ़ने वाले हैं। बट बिफोर आई स्टार्ट, मैं आपसे फिर से कह रही हूँ, अगर अभी तक आप लोगों ने मुझे Unacademy पर फॉलो नहीं किया, डिले मत कीजिए, Unacademy पर फॉलो कीजिए। अभी रिवीजन, रैपिड रिवीजन चल रहा है, तीस तीस सेक्शंस का मैं क्लास ले रही हूँ वहाँ पर अभी इंडियन एविडेंस एक्ट का, ठीक है। इंडियन एविडेंस एक्ट का तीस तीस सेक्शन का क्लास होता है और वो क्लासेस ख़त्म होने के बाद में हम CrPC स्टार्ट करने वाले हैं, तो आप लोग देर मत कीजिए। और अगर आप वहाँ स्पेशल क्लासेस लगाने के लिए जाते हैं तो ये मेरा कोड है ARCHNA, छः अक्षर का। उस कोड को लगाने के बाद आपको फ्री एक्सेस मिल जाती है जो भी स्पेशल क्लासेस होती हैं उन्हें देखने की। उस एक्सेस के साथ साथ अगर आपको वहाँ पर अच्छा लगता है पढ़ के स्पेशल क्लासेस में, तो आप प्लस कोर्सेज भी ज्वाइन कर सकते हो, सब्सक्रिप्शन भी ले सकते हो, जिसके लिए सेम ही कोड आपको अप्लाई करना है ARCHNA, और आपको दस परसेंट का सब्सक्रिप्शन पे प्राइस पर भी वहाँ पर जो है ऑफ मिल जाएगा। Unacademy क्यों ज्वाइन करें? Unacademy इसलिए ज्वाइन करें क्योंकि Unacademy हमें बहुत सारे फीचर्स देता है, जैसे कि घर पे ही बैठ के हम पढ़ाई करते हैं, ठीक है, अपना लाइव एक्सपीरियंस के साथ में टीचर्स के साथ में जुड़ के हम पढ़ाई करते हैं। अनलिमिटेड एक्सेस हमें सभी कोर्सेज़ के लिए मिलता है। एक पर्टिकुलर चीज़ को सोच के, अगर मेरा सोच के सब समझो आप सब्सक्रिप्शन लेते हो तो वहाँ पर सिर्फ मेरे ही नहीं, आप जितने भी वहाँ पर एडुकेटर्स हैं सभी के सब्सक्रिप्शन के जितने भी वीडियोस होंगे आप सब देख सकते हो। इसी तरीके से स्पेशल क्लासेस भी आप सबकी एक्सेस कर सकते हो। इसके अलावा एक नहीं कई कई बार आप देख सकते हो, सब आपको मटेरियल वहाँ पर अवेलेबल रहता है, कुछ डिलीट नहीं होता है। टॉप एडुकेटर्स ऑफ इंडिया एक प्लेट एक प्लेटफॉर्म पर है आपके लिए। आपको सिलेबस कवरेज कराया जाता है एक्सॉस्टिवली, यानी कि एकदम कंप्लीट तरीके से कराया जाता है। रेगुलर डाउट क्लियरिंग सेशंस होते हैं, लाइव टेस्ट सीरीज होती हैं, स्टडी मटेरियल आपको पीडीएफ फॉर्मेट में मिलता है और आंसर राइटिंग सेशंस आपके रेगुलर होते रहते हैं। ये ऑफर अभी चल रहा है कि अगर आप बारह महीने के सब्सक्रिप्शन के लिए जाते हैं तो आपको एक महीने का सब्सक्रिप्शन फ्री मिलता है, यानी कितने हो गए, तेरह महीने आपको देखने को मिलते हैं एक प्राइस पर।
अठारह महीने के सब्सक्रिप्शन पे जाते हो तो दो महीने का और चौबीस महीने के सब्सक्रिप्शन पे जाते हो तो आपको तीन महीने का सब्सक्रिप्शन जो है वो मिलता है। अब आता है स्पेशल क्लासेस की मैं बात करूँ तो मैंने आपको कहा फ्री ऑफ कॉस्ट क्लासेस चल रही हैं, तो कोई भी कोई भी सब्जेक्ट आप देखो उठा करके आप देख लेना, एक बार आप ऐप डाउनलोड करना और वहाँ जाके देखना जुडिशरी गोल सेलेक्ट करने के बाद में कि आपको जो है जो स्पेशल क्लासेस अवेल करनी है ना वो सभी सब्जेक्ट्स पर लगभग लगभग होती हैं और एक नहीं कई कई एडुकेटर्स कई कई तरीके से पढ़ाते हैं, तो अगर एक का समझ नहीं आया दूसरे का समझ में आ जाएगा। देखो भाई ये प्राइस हाइक होने वाली है, अभी तो ये प्राइस चल रही है कि अगर एक महीने के लिए जाना है तो पाँच हज़ार सात सौ पचास रुपये हैं और नई प्राइस पे ये बढ़ के छः हज़ार दो सौ पचास हो जाएंगे। और अगर बारह महीने के लिए जाना है तो अभी price thirty one thousand six hundred twenty five है, फिर फिर थोड़ा लगभग लगभग तीन हज़ार रुपये बढ़ जाएंगे। तो प्राइस हाइक होने से पहले ये अभी प्राइस है और ये आपको पता है ई एम आई का ऑप्शन आपके पास है, इंस्टॉलमेंट पे आप ले सकते हो। मेरा कोड अर्चना लगाने के बाद, मतलब छः अक्षर का नाम है ये A R C H N A, ये लगाने के बाद आपको जो है इस पर टेन परसेंट रिडक्शन भी मिल जाएगा। तो ये सारे बेनिफिट्स आपको मिलने वाले हैं if you select Unacademy for your preparation. अभी Unacademy की तरफ से मॉक टेस्ट भी रोज़ हो रहे हैं, जैसे अगर आप देखो नौ से साढ़े नौ बजे होता है, ये भी फ्री ऑफ कॉस्ट है और इसको भी आप सेम कोड के साथ जो है अनलॉक कर सकते हो, A R C H N A, छः अक्षर, ठीक है। मॉक टेस्ट I C P C पे जैसे है, सी आर पी सी पे है, इंडियन एविडेंस एक्ट पे है, तो कल क्योंकि वेडनेसडे है तो कल भाई CPC पे रहेगा। इस तरीके से रोज़ जो है मॉक टेस्ट भी वहाँ पर चलते हैं। अलग अलग बैचेस में पढ़ने की सुविधा आपके पास है। तो एक बैच स्टार्ट हुआ है नौ जून से, एक स्टार्ट हुआ है मार्च फिफ्टीन से, एक मई फाइव से और एक जून फिफ्टीन से स्टार्ट हुए हैं। तो ये बैचेस वन ईयर के लगभग लगभग सभी बैचेस हैं, तो आपको बहुत बेनिफिट मिलता है अगर आप Unacademy join करते हो। आपको अनिल खन्ना सर से पढ़ने का मौका मिलेगा, जिनके द्वारा तीन सौ से ज़्यादा जजेस को बनाया जा चुका है। मतलब इनके इनकी जो गाइडेंस है उनके अंडर तीन सौ प्लस जजेस जो है वो अपने अपने काम को संभाले बैठे हैं इनके इनसे गाइडेंस लेकर के, ठीक है। ये प्राइसिंग प्लान है जो अभी फ़िलहाल चल रहे हैं। भाई देखो, ये देखो, ये अभी चल रहा है thirty one thousand six hundred twenty five का, मैंने आपको बता ही दिया, टेन ट्वेल्व मंथ्स का, ये एटीन मंथ्स का, एट थर्टी एट थाउजेंड का, ट्वेंटी फोर मंथ्स का फोर्टी सिक्स थाउजेंड का, ट्वेंटी फोर मंथ्स का है। और ये आपको कोड लगाने के बाद टेन परसेंट आपको डिस्काउंट भी मिल जाएगा। तो अभी अगर आप चाहते हैं तो आपको बहुत बेनिफिट जो है वो मिलने वाले हैं। सर कैसे लेना है सब्सक्रिप्शन? सब्सक्रिप्शन लेने के लिए आपने यहाँ पर इस तरीके से आप मोबाइल देखोगे, वहाँ गेट सब्सक्रिप्शन आएगा, यहाँ पर जो भी सब्सक्रिप्शन सेलेक्ट करना है कर लेना। यहाँ पर कोड पूछेगा तो यहाँ पर कोड आपको लगाना है अर्चना। क्या लगाओगे? Archna, A R C H N A, ठीक है। तो चार ये और दो ये, छः अक्षर का नाम है, तो आप लोग देरी मत कीजिए, कोड लगाइए A R C H N A, ठीक है। और you get the opportunities, learn from the top educators.
ठीक है, चलिए अब एक्सपार्टे डिक्री पढ़ लेते हैं क्या होता है। देखो एक्सपार्टे डिक्री मैंने आपको बता ही दिया क्या होता है। ये Rule 6 हमने पढ़ा था ऑर्डर 9 का, जो कहता है procedure when only plaintiff appears. अगर प्लेंटिफ अपीयर होता है, डिफेंडेंट अपीयर नहीं होता, तो उसमें तीन सिचुएशंस हैं। पहली सिचुएशन ये है कि समन ड्यूली सर्व किए गए थे, समन ड्यूली सर्व किए गए थे, तो यहाँ पर कोर्ट जो है मे मेक, कोर्ट जो है ऑर्डर बना सकती है। मैंडेटरी नहीं, कोर्ट, कोर्ट को आप बोलें राइट के तौर पे नहीं जा सकता प्लेंटिफ कि मेरा अधिकार है, मेरी एक्सपार्टे डिक्री कर दो, नहीं, ये जो है कोर्ट की डिस्क्रिशन है। कोर्ट चाहे तो वो चाह सकते हैं क्या करना, एक्सपार्टे डिक्री पास करना चाह सकते हैं, मतलब कि वो एक्सपार्टे डिक्री पास कर सकते हैं अगर कोर्ट चाहे तो। ये कोर्ट के डिस्क्रिशन पे है, मैंडेटरी नहीं है। As a matter of right plaintiff इसको कोर्ट में लेके नहीं जाता। अगर समन ड्यूली सर्व हुए हैं, कोर्ट में ये प्रूव हो जाता है कि समन ड्यूली सर्व हुए थे, तो कोर्ट एक ऑर्डर बना सकते हैं कि सूट जो है वो एक्सपार्टे सुना जाएगा, मतलब in the absence of the party. कौन सी पार्टी, क्योंकि समन किसको इश्यू है, डिफेंडेंट को, वो नहीं आया तो उसकी एब्सेंस में को जो है वो सुना जाएगा। When summons not duly served, अगर समन ड्यूली सर्व नहीं होते तो, तो कोर्ट कहती है कि आप सेकंड समन बनाइए, सेकंड समन दीजिए और डिफेंडेंट तक पहुंचाइए। When summon serve but not in due time, अगर समन तो सर्व हुए थे लेकिन ड्यू टाइम में नहीं था, उसको प्रॉपर टाइम नहीं दिया गया कोर्ट में आने के लिए, तो court shall postpone the hearing of the suit. Court क्या करेंगी, जो हियरिंग ऑफ द सूट है, मतलब सूट की सुनवाई है, उसको फ्यूचर डे तक पोस्टपोन कर देंगी ताकि उस व्यक्ति तक एक पर्टिकुलर नोटिस चला जाए। Shall direct notice of such day to be given to defendant, ताकि वो आराम से उसके पास टाइम हो और वो कोर्ट में आ सके। जब यहाँ पर ये प्रूव हो जाता है where it is owing to the plaintiff's default that summons was not duly served और was not serve in sufficient time, the court shall order the plaintiff to pay the cost occasion by the postponement. इसको बहुत ध्यान से समझना, अभी मैं आपको पढ़ाऊंगी आगे भी। आप इसमें ये जो हमारा ये तो Rule 6 है, Rule 13 में भी एक कॉस्ट वाली बात करेंगे, तो वहाँ पर कन्फ्यूज़न बिल्कुल मत होइएगा, कंफ्यूज बिल्कुल मत होइएगा। क्या होता है देखो, जो Rule 6 में बात करें, Rule 6 में बात करें, अगर जो प्लेंटिफ है उसने समन को जो है ढंग से नहीं भेजे, टाइम पर नहीं भेजे और उसकी वजह से डिफेंडेंट को आने में टाइम लगा, जैसे कल सुनवाई है, आप आज भेज रहे हैं समन, आज नोटिस भेज रहे हैं, तो उस तक नहीं पहुंचेगा। कोई अगर आपके पड़ोस में नहीं रहता, आपसे 500-600 किलोमीटर दूर रहता है, तो उस तक कैसे पहुंचेगा समन? तो उसमें कह रहे हैं कि भाई उसको प्रॉपर टाइम मिलना चाहिए ताकि वो कोर्ट में आ सके। ठीक है, कल सुनवाई है, आज समन इशू करो, कितने दिन में पहुंचेगा? 600 किलोमीटर रहता है बंदा, कम से कम दो किलो दो दिन तो लगेंगे ही ना उसको पहुंचने में। तो भाई वही वाली बात है कि समन का प्रॉपर टाइम होना चाहिए समन रिसीव करने के बाद कोर्ट में आने के लिए।
अपीयर होने के लिए डिफेंडेंट को प्रॉपर टाइम मिलना चाहिए। और अगर नहीं मिलता तो जो कोर्ट में ये प्रूव हो जाता है कि प्लेंटिफ ने प्रॉपर टाइम नहीं दिया, तो वहाँ पर जो भी कॉस्ट बियर करनी पड़ेगी, कॉस्ट जो होती है वो जो कॉस्ट होती है इस पोस्टपोनमेंट की वजह से, पोस्टपोनमेंट की वजह से, क्योंकि कोर्ट क्या करेंगी, अभी हमने करा कोर्ट फ्यूचर के लिए पोस्टपोनमेंट कर देंगी। जब उन्हें पता चला कि ये प्लेंटिफ का गलती थी, प्लेंटिफ की गलती की वजह से डिफेंडेंट को आने में देर हुई, तो वो क्या करेंगे, फ्यूचर में बोल देंगे कि ठीक है आप फ्यूचर में सूट लेकर के आ जाइए, फ्यूचर में हम सुनवाई जो है करेंगे इसकी अपने को सूट की। अब यहाँ पर फ्यूचर में सुनवाई करने के लिए जो भी कॉस्ट बियर करनी पड़ेगी कोर्ट को, वो सारी कॉस्ट कौन बियर करेगा, प्लेंटिफ करेगा। अब आप रूल थर्टीन में भी पढ़ोगे कॉस्ट, रूल थर्टीन में कॉस्ट डिफेंडेंट देता है, वो कब होता है मैं आपको बताऊंगी अभी जब हम पढ़ेंगे, ठीक है। तो उसके अलावा रूल सेवन और रूल एट है, ये भी इंपॉर्टेंट थे, ये भी हमने आपको बता दिए थे क्या होते हैं, ठीक है, क्योंकि हम एक्सपार्टे पढ़ रहे हैं तो अभी ये तो यहाँ पर नहीं पढ़ने वाले। तो देखो एक्सपार्टे डिक्री मैंने आपको बता ही दिया, एक डिक्री होती है जो कि डिफेंडेंट के अगेंस्ट जाती है जब डिफेंडेंट कोर्ट में नहीं आता। रूल सिक्स में हमने पढ़ा, ये हमारा प्री का क्वेश्चन बनता है कि एक्सपार्टे डिक्री कहाँ है, ex parte decree order nine rule six में दिया गया है। तो एब्सेंशिया में होता है, वो प्रेजेंट नहीं होता, तब जो है एक्सपार्टे डिक्री बनती है। अगर समन ड्यूली सर्व किए गए on the date of hearing, उसको बताया गया प्लेंटिफ के द्वारा और डिफेंडेंट अपीयर नहीं होता, तो कोर्ट जो होती है वो सूट को एक्सपार्टे सुन सकती है और एक डिक्री डिफेंडेंट के अगेंस्ट पास कर सकती है। लीगल वैलिडिटी, इन्फोर्सिबिलिटी और ऑपरेशन जो होते हैं उस डिक्री के बिल्कुल ऐसे ही होते हैं जैसे कि बाई पार्टे डिक्री होती है। अब ये बाई पार्टे डिक्री क्या होती है? बाई पार्टे डिक्री का मतलब होता है जब दोनों पार्टी को सुनवाई होती है, जब दोनों पार्टी की प्रेजेंस होती है, दोनों पार्टी की प्रेजेंस में, दोनों पार्टी की सुनवाई में फिर हमने कोई डिक्री पास की, उसे बाई पार्टे डिक्री बोलते हैं। लेकिन अगर एक पार्टी के सुनने के बाद में हमने सुनवाई कर दी क्योंकि दूसरी पार्टी आई नहीं थी, तो उसको एक्स पार्टे डिक्री बोलेंगे। तो यहाँ पर एक्स पार्टे डिक्री की वही वैल्यू रहेगी जो कि बाई पार्टे डिक्री की होती है। डिक्री एक्स पार्टे कब होती है? एक डिक्री एक्स पार्टे है या फिर नहीं, ये क्वेश्चन ऑफ लॉ भी है और क्वेश्चन ऑफ फैक्ट भी है। तो जो कोर्ट के रिकॉर्ड्स होंगे, सरकमस्टांसेस होंगे जिसमें ये डिक्री पास की गई थी, उससे ही पता चलता है कि भाई जो ये देखेंगे कि उस पर्टिकुलर टाइम पर डिफेंडेंट आया था कि नहीं आया था, उस पर्टिकुलर टाइम पर डिफेंडेंट प्रेजेंट था या फिर नहीं था। यहाँ ध्यान रखना कि अगर कोई डिक्री कॉम्प्रोमाइज़ के ऊपर बेस्ड है उसको हम एक्सपार्टे डिक्री नहीं कहते, और इसीलिए वो ऑर्डर हमारे नाइन का रूल थर्टीन का जो है सेट असाइड कराने का एक्सपार्टे डिक्री वो फॉलो नहीं होता अगर कोई कॉम्प्रोमाइज़ डिक्री है तो। रिलीफ क्या है एक पार्टी को जिसकी अगेंस्ट डिक्री पास होती है? तो देखो सबसे पहला उसके पास रिलीफ है सेट असाइड कराने का, कि वो उस डिक्री को सेट असाइड करने के लिए चला जाए। अब वो सेट असाइड कब करा सकता है इसको हम डिटेल में पढ़ेंगे, बट जरा सा समरी मैं आपको बता रही हूँ अभी के लिए कि वो सफिशिएंट ग्राउंड्स बता देता है कोर्ट को कि मैं नहीं आ पाया, ये ग्राउंड थे। जैसे कि अगर हम ये बात करें, हमने अभी पढ़ा, वो ये कह देता है कि प्लेंटिफ ने मेरे को प्रॉपर टाइम पर समन इशू नहीं करे थे, मुझ तक नहीं पहुँचे थे, या फिर वो कह दे कि भाई मुझे जब पहुँचे तब तक काफ़ी लेट हो चुका था, मुझे टाइम नहीं दिया गया कोर्ट में अपीयर होने के लिए, या फिर कोई और भी तरीका हो सकता है। कुछ थोड़े से एग्जाम्पल मैंने यहाँ लिखे हैं, मैं अभी आपको दिखाऊंगी, बट इल्म के लिए मैंने बता दिया कि हाँ इसका मतलब इस इन ग्राउंड्स पे सफिशिएंट ग्राउंड्स लेके, अब सफिशिएंट ग्राउंड्स की भी कोई हार्ड कोड कोई डेफिनेशन नहीं कि यही यही चीज़ें इंक्लूड होंगे जो मैं आपको बताऊंगी। सफिशिएंट कॉज जो होते हैं डिपेंड करते हैं upon the circumstances, upon the facts of the case. तो अगर सर्कमस्टांसेस इस तरीके की हैं जिसकी वजह से कोर्ट में व्यक्ति नहीं आ पाया, तो वहाँ पर वो सर्कमस्टांसेस अगर कोर्ट को बता देते हैं। देखो न्याय का तरीका क्या है, किसी पे हार्श होने का नहीं है। न्याय का मतलब ये नहीं कि हम ज़बरदस्ती किसी को पीट पीट के मार मार के सच उगलवाना चाहते हैं, नहीं। बेसिकली हमें ह्यूमैनिटी को भी ध्यान में रखना है जब हम कोई भी डिसीज़न ले रहे हैं। तो यही चीज़ है कि अगर किसी के साथ जेन्युइन कोई प्रॉब्लम आ गई, घर में कोई बीमार हो गया, तो उस केस में भी वो कैसे आएगा उसको छोड़ के, तो वहाँ पर ये वाली बात कह सकते हैं कि जेन्युइननेस भी देखी जाएगी जब हम सेट असाइड कराते हैं। तो वो सेट असाइड के लिए जा सकता है, वो अपील के लिए भी जा सकता है सेक्शन 96 के सबसेक्शन 2 में। ध्यान रखना, अगर वो अपील के लिए जाता है, उसके खिलाफ ए व्यक्ति के खिलाफ एक डिक्री आई, expartedecree आई, क्योंकि वो प्रेजेंट नहीं हुआ था, तो अब वो क्या करता है, कोर्ट में जाता है, सुपीरियर कोर्ट में उस अपील लेके जाता है कि इसको सेट असाइड करा दीजिए। तो अपील लेके जाता है उस डिक्री के अगेंस्ट सेक्शन 96 के सबसेक्शन 2 में। वहाँ पर जो भी डिसीज़न रहता है, जो बेसिकली जो, अपील होती है वो डिस्पोज हो जाती है। कहने का मतलब है मैटर बिल्कुल, अ, फिनिश हो जाता है। से फॉर इंस्टेंस इसके फेवर में नहीं गया, डिफेंडेंट के फेवर में नहीं गया, तो डिफेंडेंट सोचता है अच्छा अपील में फेल हो गया, कोई बात नहीं, मैं सेट असाइड करने के लिए चला जाऊँ। तो ऐसा नहीं होगा। If the person select to go for appeal then he has to stick by the judgement which has been given under the appeal. जो अपील में दिया गया जजमेंट उसको वो, उसको क्या करना पड़ेगा, वो उसके साथ बाउंड हो जाएगा, फिर वो चेंज नहीं कर सकता खुद को, या फिर वो खुद को ये नहीं बोल सकता कि मैं सेट असाइड कराने के लिए चला जाऊँ। फिर तीसरी रेमेडी उसके पास है रिव्यू के लिए, अप्लाइंग फॉर रिवीजन के लिए ऑर्डर 47 रूल 1 में, और फिर वो एक सूट भी फाइल कर सकता है कि भाई to file a suit on fraudulent grounds कि मेरे साथ फ्रॉड हुआ है। यहाँ ध्यान रखना, एक केस था अयोध्या प्रसाद वर्सेस बाल मुकुंद 1866 का केस। इस केस में कहा गया जितनी भी रेमेडीज़ हैं वो कॉन्करेंट हैं और वो प्रोसिक्यूट कर सकते हैं उनको हम कॉन्करेंटली और साइमल्टेनियसली। इसलिए हमें ये समझना चाहिए कि अगर दो प्रोसीडिंग या दो रेमेडीज़ हैं वो एक स्टेच्यूट के द्वारा अप्रूव हो जाती हैं, तो उनमें से एक को हमें ऐसा नहीं समझना चाहिए कि दूसरे की इम्पोर्टेंस को उसने कम कर दिया।
Set asiding of the ex parte decree कौन अप्लाई करता है? बिल्कुल सिंपल बात है, डिफेंडेंट करता है जिसके अगेंस्ट डिक्री पास हुआ है। लेकिन यहाँ पर समझिएगा, एक डिफेंडेंट जिसके अगेंस्ट सूट डिसमिस हुआ है वो aggrieved can not be said to be aggrieved by the decree and can not apply under this rule. उसको हम नहीं कह सकते यहाँ पर कि वो चला जाए एक्सपार्टे डिक्री के लिए अपना जो है एप्लीकेशन लेके। समझ आई? एक डिफेंडेंट जिसके अगेंस्ट एक्सपार्टे डिक्री पास हुई है वही जाएगा एक्सपार्टे डिक्री को सेट असाइड करने के लिए। एक व्यक्ति जिसका सूट डिसमिस हुआ तो वो डिसमिस के ग्राउंड लेके रूल थर्टीन में नहीं जाएगा। सिंपल बात यही कह रहे हैं। और एप्लीकेशन कहाँ जाएगी? जनरली जो एप्लीकेशन जाती है सेट असाइड करने के लिए, जिस कोर्ट ने सेट जिस कोर्ट ने एक्सपार्टे डिक्री पास करी वहीं जाती है, लेकिन सुपीरियर कोर्ट में भी एक्सपार्टे बनाया जा सकता है, एक्सपार्टे की को सेट असाइड कराने के लिए जाया जा सकता है। जैसे हमने कहा अपील के थ्रू भी जा सकता है, रिवीजन के थ्रू भी व्यक्ति जा सकता है। An application may be filed in a superior court. Official receiver, receiver versus Selliamma 1973 के केस में कहा गया। फिर आता है ग्राउंड। तो ग्राउंड में दो तरीके से ग्राउंड के बेस पे चला जाएगा, मैंने अभी आपको बताया। पहले तो वो कहेगा कि मुझे सम्मन ही नहीं ढंग से सर्व हुए थे। दूसरा कहता है कि सफिशिएंट कोज है मेरे पास, तो सफिशिएंट कोज है, वो सफिशिएंट कौन कौन से हैं वो वो बताएगा। फिर फिर आता है इम्पोजिंग कंडीशंस। तो कंडीशन क्या है, कोर्ट के पास डिस्क्रिशन होता है कि वो सेटिंग असाइड डिक्री करने के लिए, मतलब डिक्री को सेट असाइड करने के लिए कुछ कंडीशंस इम्पोज कर सकता है। यहाँ पर कोर्ट के पास वाइड डिस्क्रिशन पावर है कि वो जो कोई भी टर्म्स एंड कंडीशन डिफेंडेंट पे लगा सकती हैं। जैसे कि वो उसको बोल सकती हैं कि आप जो है कॉस्ट पे करो। अब मैं अभी समझ में आई, मैंने आपको वहाँ पर भी बताया था Rule 6 में भी, वहाँ प्लेंटिफ की वजह से डिफेंडेंट को आने में देरी हुई क्योंकि उसने कोर्ट में आने का प्रॉपर टाइम डिफेंडेंट को नहीं दिया था। तो वहाँ पर पोस्टपोनमेंट तो कर देगी कोर्ट, लेकिन जो पोस्टपोनमेंट किया, पोस्टपोन किया उन्होंने प्रोसीडिंग्स को, उस प्रोसीडिंग का खर्चा प्लेंटिफ को बियर करना पड़ेगा। लेकिन यहाँ पर कह रहे हैं कि अगर सेट असाइड की एप्लीकेशन लेने आया है डिफेंडेंट, तो सेट असाइड के लिए जो भी कॉस्ट वगैरह लगेगी वो सब डिफेंडेंट को करनी पड़ेगी और वो डिपॉजिट करेगा डेक्रेटल अमाउंट और ए पार्ट ऑफ इट, तो पूरी की पूरी अमाउंट या फिर इसका कुछ और पार्ट, या फिर कोर्ट उसको कह सकते हैं सिक्योरिटी फर्निश के लिए या कोई और भी कंडीशन जो भी कोर्ट को ठीक लगती है वो कर सकते हैं, और वो एक डे फिर अपॉइंट कर देंगे जिसमें फर्दर प्रोसीडिंग होएगी। कंडीशन जो है हमेशा ध्यान रखनी है वो रीजनेबल होनी चाहिए, ऐसा नहीं कि सामने वाला पर्सन उन कंडीशन को पूरा कर ही नहीं सके। इसके लिए कोर्ट को अपना डिस्क्रिशन देखना पड़ेगा, न्यायोचित बात करनी पड़ेगी, जुडिशियल और आर्बिट्रली और रैंडमली कोई चीज़ नहीं लेना, आराम से प्रॉपर शांतिपूर्वक उनको डिसीजन लेना है। सुपीरियर कोर्ट जो है सच टर्म्स एंड कंडीशन जब बनाई गई, अगर वो ऑनरस है, अनरीजनेबल है, मतलब भार भारों भार वाली है, किसी के ऊपर भार पड़ेगा या अनरीजनेबल है, अतार्किक है, तो उस केस में सुपीरियर जो सुपीरियर कोर्ट्स हैं वो टर्म्स एंड कंडीशन को सेट असाइड भी कर सकती हैं।
और इनमें से अगर कोई भी कंडीशन को कंप्लायंस नहीं किया गया तो वो application for the restoration of a case जो होगा वो would result in a dismissal. अगर कोई application for the restoration of case के लिए जाती है एप्लीकेशन तो उसको वो डिसमिसल कर देगा। अब आता है लिमिटेशन क्या है, देखो ध्यान से सुनना। यहाँ पर आप इस जो हमारा रूल थर्टीन है यहाँ पर सेटिंग असाइड का, इसके साथ आप जो मैंने अभी आपको नाइन्टी सिक्स का सबसेक्शन टू बताया, रेफरेंस बताया, रिव्यू बताया, वो तो है ही है ही, हमें साथ में लिखना है। एक आर्टिकल वन वन टू भी, वन टू टू भी लिखना है कि सेटिंग असाइड करने के लिए तीस दिन का टाइम है, तीस दिन के लिए अंदर अंदर एप्लीकेशन आ जानी चाहिए। केस देखो गुवाहाटी यूनिवर्सिटी वर्सेस निहारलाल भट्टाचार्य भट्टाचार्य जी, यहाँ पर समन सर्व किए गए थे पेटिशनर को अट्ठाईस मई उन्नीस सौ नब्बे में कि वो नेक्स्ट डे आ जाए। As per rule six of order fifth, as there was lack of sufficient time, उसको क्या बोला नेक्स्ट डे आ जाओ, तो वो नेक्स्ट डे नहीं आ पाया। Time for appearance the suit was adjourned to July, तो सूट कब तक एडजर्न हुआ, नाइनटीन्थ जुलाई नाइनटीन नाइन्टी तक। बट द डेट ना, फिर यहाँ पर दूसरी पार्टी को कम्युनिकेट नहीं किया गया, तो सुप्रीम कोर्ट ने हेल्ड किया कि जो समन है वो ड्यूली सर्व नहीं हुए हैं और जो लिमिटेशन है वो तभी रन होनी शुरू होएगी जब पिटिशनर है उसको नॉलेज थी ऑर्डर की। Hence as the application filed within the thirty day period the decree was set aside, तो इसलिए डिक्री को सेट असाइड कर दिया क्योंकि थर्टी डेज के अंदर अंदर जो है जो जो एप्लीकेशन थी वो लेके आ गए। Effect of setting aside and ex parte decree का क्या होगा, सबसे पहली बात है जो पोजीशन में वो पहले थे, एक्सपार्टे डिक्री को सेट असाइड करेंगे तो जहज जहाँ से वो शुरू हुए थे ना बस वहीं पे पहुँच जाएँगे, यानी कि सूट इंस्टीट्यूट करने से पहले जहाँ वो थे वो उसी पोजीशन पे पहुँच जाएँगे। ठीक है, non and the court will proceed with the suit de novo and decide on merits, बिल्कुल नई की तरह, और मेरिट पे फिर डिसाइड करेगी। अपील भी जा सकती है, अगर हमने कहा कि अगर वो पहले अपील के लिए चला गया फिर सेट असाइड के लिए नहीं जाएगा, लेकिन अगर सेट असाइड के लिए पहले गया था वहाँ उसको मन मुताबिक डिसीजन नहीं मिला तो फिर वो उसकी अपील करने के लिए जा सकता है। फिर रिवीजन में भी जा सकते हैं within the meaning of section one one five of the code if therefore revisable and is therefore revisable. Case law कहते हैं कामता प्रसाद वर्सेस जगिया का केस, हाई कोर्ट में also exercise supervisory jurisdiction under article two two seven of constitution, ये इस केस में बताया गया था। रिव्यू भी कर सकते हैं, मैंने अभी बताया ऑर्डर 47 के रूल वन में कहा गया review against the judgment if the petitioner on fulfilling the requisite grounds can apply for review of the decree, तो रिव्यू ऑफ डिक्री के लिए अप्लाई कर सकते हैं। Sufficient cause for non appearance summons not duly serve, तो भाई ये कहना कि भाई समन ड्यूली सर्व नहीं हुए हैं तो यहाँ पर ये चीज़ चल जाएगी, ऑब्वियस सी बात है, ये प्रूफ अगर हो जाता है तो फिर वहाँ पे फिर टाइम मिल जाएगा। In any case in which a decree is passed against a defendant he may apply to the court by which the decree was passed for an order to set aside, and if he hesitates the court that the summons was not duly served, the court shall make an order setting aside the decree as against him upon such term as to courts, payment to courts, otherwise as thinks fit, and shall appoint a door for proceeding for the suit. अभी हमने पढ़ा सेम सिंपल वही है, इसमें और कुछ भी नहीं है।
टेस्ट सफिशिएंट कॉज के बारे में बात कर रहे हैं कि whether the defendant honestly and sincerely intended to remain present when the suit was called on for hearing and it is best to so. बिल्कुल एक क्वेश्चन हमें पूछना है अपने आप से कि भाई जब यहाँ पर आना था, जब उसको बुलाया गया था, उस वक्त क्या उसने ऑनेस्टली और सिंसियरली काम किया था कि मैं वहाँ पर कोर्ट तक पहुँच जाऊँ? अगर ये बात प्रूफ हो जाती है तो एक्सपार्टे डिक्री को सेट असाइड कर दिया जाएगा, लेकिन अगर ये बात प्रूफ नहीं होती तो सेट असाइड डिक्री को रिकॉल, रिकॉल नहीं कर सकते हैं। अब आता है irregularity in service of summon. यहाँ देखना irregularity in service of summon और इलीगलिटी में फ़र्क होता है। यही बात धीरेन्द्र नाथ वर्सेस सुधीर चंद्र के केस में कही गई थी। एक्स पार्टी डिक्री को सेट असाइड नहीं कर सकते अगर एक पार्टी जिसके अगेंस्ट डिक्री पास हुए है उसको डेट ऑफ हियरिंग की नॉलेज थी। समझना, अगर किसी व्यक्ति को ये बात पता थी कि डेट ऑफ हियरिंग क्या है और फिर भी नहीं आता है तो उस केस में कह रहे हैं कि भाई ये तो चीज़ गलत हो गई। Even if irregularity in the service of summon established, if the defendant had the notice of the date of hearing, the court cannot set aside the ex parte decree. Court set aside नहीं कर सकती सेट असाइड कराने डिक्री को जब उसको पता है कि जानबूझ के नहीं आया। इलीगलिटी और इसके अलावा इरेगुलरिटी में डिफरेंस है। तो इलीगलिटी अगर सर्विस ऑफ समन में होती है, ये वो प्रोसेस होता है जो कि contravention of some authority authoritative provision का होता है। मतलब जो स्टेच्यूट में हमारे कानून में लिखे हुए हैं उन प्रोविजंस के अकॉर्डिंग ना जा करके सर्विस ऑफ समन हुआ है तो वो इलीगल होता है और उससे वो वॉइड हो जाता है। लेकिन इरेगुलरिटी एक ऐसा डिफेक्ट होता है जिसको करेक्ट किया जा सकता है। इफ़ द बोथ कंडीशन यहाँ पर इलीगलिटी भी नहीं है और इरेगुलरिटी भी नहीं है तो एक्सपार्टे डिक्री जो है, both the condition are not satisfied, ex parte decree cannot be set aside. तो बहुत दोनों कंडीशन सेट असाइड नहीं हो तो जो फिर एक्सपार्टे डिक्री है वो सेट असाइड नहीं होएगी। सुशील कुमार सब्बरवाल वर्सेस गुरप्रीत सिंह के केस में सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि अगर सर्विस समन नहीं होते तो इसको एक ग्राउंड बना सकते हैं एक्सपार्टे डिक्री कराने का। सर्विस ऑफ समन जो होते हैं वो एक पार्टी को एक फॉर्मेलिटी नहीं होते हैं, लेकिन ये इनफैक्ट ये रियलिटी होते हैं। Naresh Chandra Agarwal versus bank of Baroda के केस में अपेलेंट एप्लीकेशन की जो थी रिजेक्ट रिगार्डिंग मतलब सेटिस्फाइड कराने के लिए वो ट्रायल कोर्ट ने रिजेक्ट कर दी थी। फिर उसके बाद उन्होंने हाई कोर्ट को अप्रोच किया, फिर वहाँ पर हाई, हाई कोर्ट ने कंसिडर किया the validity of notice of substitution sent to the permanent residential address rather than his actual present resident. तो वो कहाँ भेज रहे थे? फादर के पास बेच रहे थे, उसके एक्चुअल रेजिडेंस के पास नहीं बेच रहे थे। प्लेंटिफ ने एडमिट किया अपने एफिडेविट में कि जो अपेलेंट था वो सम अदर जगह पर काम करता है और रेलिवेंट टाइम पर। अपील में सुप्रीम कोर्ट ने ये कहा जो डिक्री का जो ऑर्डर दिया वो सेट असाइड कर दिया as it considered that summon was not served in reality, कि भाई समन जो है वो सर्व नहीं किए गए थे एक्चुअल में।
Rabindra Singh versus financial commissioner corporation के केस में क्या हुआ, एक बंदा 25 साल से फॉरेन कंट्री में रह रहा था, तो वहाँ पर जो, जो जा, नोटिस जाना था, समन जाना था, वो गांव के एड्रेस पे भेजा जा रहा था, जबकि बंदे को पता ही था, जो बंदा भेज रहा था ना प्लेंटिफ, उसको पता था कि ये 25 साल से विदेश रह रहा है और उसका एड्रेस क्या है, फिर भी वो उसके गांव के एड्रेस पे भेज रहा है। तो यहाँ पे हुआ तो court held that ex parte decree pass in the event of non appearance of the defendant without proving, providing an opportunity of hearing to him cause prejudice to defendant and it is against the principle of natural justice. तो भाई अगर उसको नहीं सुना जाएगा तो ये फिर गलत हो जाएगी। Burden of proof. Burden of proof is on the applicant who pays for setting aside the ex parte decree to establish that summons in the suit was not duly served on him or that there was sufficient cause for non-appearance. तो burden of proof किसके ऊपर आएगा? उसी के व्यक्ति के ऊपर आएगा जिसको कि ये साबित करना है कि भाई जो है मेरे पास सफिशिएंट कॉज था या फिर मुझे समन जो है वो ढंग से प्रॉपर टाइम पर नहीं दिए गए। सफिशिएंट कॉज के कुछ इलस्ट्रेटिव देख लो कौन कौन से हैं। Bonafide mistake as to date of hearing, last arrival of a train, sickness of counsel, fraud कर रहा है अपोजिट पार्टी, मेक्स मिस्टेक हो गई प्लीडर से रॉन्ग डेट बताने में, नेग्लिजेंस ऑफ नेक्स्ट फ्रेंड और guardian in case of minor of minor plaintiff और डिफेंडेंट, डेथ हो गई किसी रिलेटिव की, इम्प्रिजनमेंट हो गया पार्टी को या स्ट्राइक हो गई एडवोकेट की, ये सफिशिएंट कॉज हो सकते हैं। नॉन सफिशिएंट में डायलेक्ट्रिक टैक्टिक्स हो गई, नेग्लिजेंस ऑफ पार्टीज हो गई, counsel busy in the court, दूसरे कोर्ट में बिजी था इसलिए नहीं आया, ये कोई एक्सक्यूज नहीं है, ये कोई सफिशिएंट केस नहीं, कॉज नहीं है। Absent of defendant after prayer for adjournment is refused, अगर एडजर्नमेंट की जो है वो डेट रिफ्यूज़ कर दी, प्रेयर रिफ्यूज़ कर दी गई तो कोर्ट में व्यक्ति ना आए, या फिर घर, मतलब यहाँ पर हम कह रहे हैं कि भाई जब बुलाया जा रहा है वो तब नहीं आए तो फिर ये गलत हो जाएगा। Absence to get undue advantage, undue advantage लेना चाहता था इसलिए नहीं आया। Not taking part in proceeding, proceeding में आना नहीं चाहता इसलिए, तो ये सब सफिशिएंट कॉज नहीं है। फिर आता है सेट असाइडिंग एक्सपार्टे डिक्री, ये हमने आपको बता ही दिया, जो हमने पढ़ा ना अभी सारा तामझाम, बस ये रूल 13 यही कहता है कि अगर किसी केस में एक डिक्री पास होती है एक्सपार्टे अगेंस्ट डिफेंडेंट तो वो कोर्ट में जा सकता है, उस कोर्ट में जिसने डिक्री पास की थी कि ऑर्डर करने के लिए कि इसको सेट असाइड कर दो, और कोर्ट अगर सेटिस्फाइड हो जाते हैं कि उसको समन ड्यूली सर्व नहीं हुए थे या फिर कोई प्रॉपर कारण था, सफिशिएंट कॉज था जिसकी वजह से वो कोर्ट में नहीं आ रहा था जब कोर्ट में सुनवाई के लिए बताया गया, तो कोर्ट एक ऑर्डर बनाते हैं सेट असाइड कराने के लिए decree as against him upon such term as to cost payment into court, ये सब उसको पे करना पड़ेगा, अभी हमने कहा आपको, ठीक है। फिर प्रोवाइजो कहता है where a decree is of such a nature that it can not be set aside, अगर एक से ज़्यादा डिफेंडेंट है और वो एक डिफेंडेंट के अगेंस्ट नहीं बल्कि सबके अगेंस्ट होगा तो फिर यहाँ पर, यहाँ पे कह रहे हैं कि भाई सेट असाइड नहीं हो सकता, अगर आप एक के अगेंस्ट मान रहे हो फिर तो भाई सबके अगेंस्ट ही सेट असाइड कराना पड़ेगा।
नेक्स्ट जो हमारा प्रोवाइजो वो ये कहता है कि कोई भी कोर्ट जो है एक्स पार्टी डिक्री को सेट असाइड करने के लिए एक डिक्री इस बात पे नहीं देगी कि वो इरेगुलरिटी की वजह से लाया गया है। ठीक है, यहाँ पर ध्यान रखना, अगर जो कोर्ट सेटिस्फाई हो जाते हैं कि जो डिफेंडेंट के पास नोटिस था कि डेट ऑफ हियरिंग क्या है और उसके पास टाइम भी था आने का, तो फिर वो उसको सेटिस्फाइड नहीं करेंगे एक्सपार्टे डिक्री को। फिर एक्सप्लेनेशन कहता है where there has been an appeal against a decree passed ex parte under this rule, जो मैंने अभी आपको बताया, उस केस में फिर वो सेटिस्फाइड के लिए नहीं जा सकता। ये हमारा रूल 14 कहता है no decree to be set aside without notice to opposite party. तो अपोजिट पार्टी यानी कि प्लेंटिफ हो गया ना, यहाँ पर डिफेंडेंट ने कहने कहने पे एक्स पार्टी डिक्री को सेट असाइड करने के लिए आयो। अब यहाँ पर कौन हो गया डिफेंडेंट, यहाँ पर डिफेंडेंट तो है ही, उसके कहने पे आए सेट असाइड करने के लिए। प्लेंटिफ को नोटिस देना ज़रूरी है कि भाई यहाँ पर क्या हुआ है, set aside, no decree shall be set aside on any such application as aforesaid unless notice thereof has been served on opposite party. तो नोटिस देना है, उसके बाद ही नो जो सेट असाइड की डिक्री है वो आएगी। Thank you so much, I hope आपको क्लियर होगा। Thank you, thank you for being there.